याद रखना ये है USA की करेंसी का सिंबल डॉलर, और ये है इंडिया की करेंसी का सिंबल रुपी। तो purchasing power parity आपके क्या होता है ये समझ लो, ठीक है। दो देशों की करेंसी का, ठीक, दो देशों की करेंसी, जैसे USA की करेंसी डॉलर और इंडिया की करेंसी रुपया, ठीक है। दो देशों की जो आपके करेंसी है उनकी इंटरनल परचेजिंग पावर को कंपेयर करना। अब इंटरनल परचेजिंग पावर का मतलब अगर इंडिया की करेंसी है तो ये इंडिया के अंदर, और USA की करेंसी है तो USA के अंदर, यही होगी इंटरनल परचेजिंग पावर। अमेरिका में कुछ भी खरीद बिक्री करोगे तो डॉलर में करोगे तो रुपए में, ठीक है। तो यहाँ ये देखना कि आपके एक हजार रुपए में आपके आप इंडिया के अंदर कितना क्या खरीद सकते हो, ठीक है। और उसी एक हजार रुपए के अगर आप डॉलर लोगे तो यूएस के अंदर कितना क्या खरीद सकते हो। यानी कि दो देशों की करेंसी की क्या करना, तुलना करना। जैसे कि अब समझना, एक तो होता है external currency exchange. External currency exchange का मतलब क्या हुआ, आपको डॉलर चाहिए, सत्तर रुपए दो, आरबीआई एक डॉलर दे देगा आपको। तो एक्सटर्नल करेंसी एक्सचेंज तो आपके एवरेज एक डॉलर इक्वल टू सत्तर रुपए। अब जब हम दो देशों की करेंसी की इंटरनल परचेजिंग पावर को कंपेयर करते हैं तो हम करते क्या हैं, यहाँ सबसे पहले एक बनाते हैं हम बास्केट, और उस बास्केट में हम लिखते हैं आपके कुछ गुड्स, बास्केट ऑफ गुड्स। इसके बाद फिर हम देखते हैं कि उस बास्केट की गुड्स को अगर हम USA में खरीदते हैं तो कितने में मिलेगी और उसे इंडिया में अगर हम खरीदते हैं तो कितने में मिलेगी, ठीक। जैसे कि बास्केट ऑफ गुड्स आपके लिखा, मान लिया कि हमने यहाँ लिख लिया आपके कोई एक पिज्जा, एक आपने लिख लिया कोई बर्गर, और एक लिख लिया आपने कोई कोल्ड ड्रिंक, और कुछ अपने हिसाब से बढ़ा लेना। और कुछ लिखना है? नहीं लिखना, बहुत है इतना। अब USA के अंदर आपके, USA के अंदर आप पिज्जा लेने गए तो आपको ये पिज्जा मिला लगभग आपके कितने का, पांच डॉलर, ठीक है। इंडिया के अंदर आपको ये पिज्जा मिल गया लगभग आपके एक सौ पचास रुपए का, ठीक है। USA के अंदर आपको ये बर्गर मिला दो डॉलर का, इंडिया के अंदर बर्गर आपको मिल गया थर्टी फाइव रुपीज का। USA के अंदर कोल्ड ड्रिंक आपको मिली दो डॉलर की, इंडिया के अंदर ये कोल्ड ड्रिंक आपको मिल गई ट्वेंटी फाइव रुपीज की, ठीक है, या पैंतीस रुपए की जो भी है। क्या पचास, पैंतीस की तो आती है, चालीस की आती है, तो लो चालीस कर दो, बस इतना चालीस रुपए। और करना है, है पिज्जा की भी रेट बढ़ा दें क्या? कितने का मिल रहा है अब पता नहीं, अब आप लोग तो जाते रहते हो तो आइडिया है आप लोगों को।
ठीक, अब यहाँ देखना, अब आपने यहाँ देखा क्या, अगर हम करेंसी एक्सचेंज करते हैं तो एक डॉलर इक्वल टू कितने के बराबर है? अब यहाँ देखना, इतना ही सामान आपने USA में खरीदा तो कितने का मिला, इतना ही सामान इंडिया में खरीदा तो कितने का मिला? 290। क्यों? इतने का ही मिला ना। इसका मतलब जो 9 डॉलर है वो इक्वल हो गया किसके, यही हुआ ना, जितना 9 डॉलर में आप USA में खरीद रहे हो उतना 330 रुपए में इंडिया में खरीद रहे हो। तो एक डॉलर इक्वल टू कितना हुआ, 330 डिवाइड बाय 9, कितने रुपए हो गया है अप्रोक्स। अब देखना, आपने यहाँ देखा क्या, आपने यहाँ देखा ये कि अगर हम करेंसी पे देखें तो डॉलर ज़्यादा मज़बूत है, लेकिन जब हम purchasing power parity पे देखें तो रुपए की purchasing power parity dollar से ज़्यादा मज़बूत है। यानी कि अगर करेंसी एक्सचेंज देखोगे, करेंसी एक्सचेंज, तो एक डॉलर इक्वल टू सत्तर रुपए, ये किस पे, मार्केट प्राइस पे। और अगर आप purchasing power parity पे देख रहे हो तो एक dollar equal to thirty six point five rupees purchasing power parity पर। तो purchasing power parity पे आपके मतलब क्या हुआ, जो रुपए है उसकी खरीद क्षमता डॉलर के सापेक्ष ज़्यादा है। ठीक, अब यहाँ देखना, आप देखते हो हम जब इंडिया की इकोनॉमी की स्टडी करते हैं तो हम देखते हैं कि India is the ninth largest economy of the world, यही देखते हैं ना। लेकिन जैसे ही हम आपके देखते हैं Indian economy at purchasing power parity, India is the third largest economy of the world. ये दो डाटा आते हैं, अचानक से नौ से कहाँ गई? क्योंकि इंडिया जब purchasing power parity पे जाते हैं तो रुपए की मजबूती बढ़ती है, रुपए जाता है ऊपर और डॉलर आता है नीचे। ठीक, तो इंडिया आपके अगर मार्केट प्राइस के आधार पे आप देखोगे तो इंडिया वर्ल्ड की नाइन्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, और purchasing power parity पे देखोगे तो वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है। ठीक, क्योंकि purchasing power parity पे यहाँ रुपए की खरीद क्षमता देखी जाती है देश के अंदर, तो रुपए की खरीद क्षमता आपके ज़्यादा है। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ एक डॉलर हम छत्तीस रुपए में ही खरीदेंगे, तो इसका मतलब USA की इकोनॉमी होगी आधी, इंडिया की होगी डबल। ठीक है, तो इस, इसी वजह से purchasing power parity पे जो आपके इंडियन इकोनॉमी है वो थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी पे पहुँच जाती है। ठीक, किसमें? इसीलिए तो इसी वजह से तो बचे और तो सब गड़बड़ है।
ठीक है, सिर्फ़ एक चीज़ अच्छे होने से थोड़ी हो जाएगा। एक चीज़ के तो वन थर्ड मार्क है ना, बाकी की दो भी तो चाहिए। इसको नोट कर लो। तो नेक्स्ट याद रखना इंडियन जीडीपी मार्केट प्राइस पे वर्ल्ड की नाइन्थ लार्जेस्ट जीडीपी है और purchasing power parity पे वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट जीडीपी है। ठीक है? तो आज यहीं तक समझो, इससे आगे देखेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में।